कि मिलने वाला है जिसमें से डिवाइस लिस्टेट है वह है रेड्मी का नोट 6 प्रो रेड्मी 7 ए रेड्मी नोट 8 और रेड्मी का 8 ए और रेड्मी 8 आज मैं आपको पूरी इंफोर्मेशन दूंगा और साथ-साथ एभी बताऊंगा कि अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं किया है इन सारे डिवाइस में तो कैसे कर सकते हैं प्रूफ के साथ और अफिस्यल मैथट के साथ तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि रेड्मी नोट 6 प्रो में पार्चल अपडेट आ चुका है बहुत से लोगों ने इस अपडेट को किया भी है और बहुत से लोगों ने इस अपडेट को नहीं किया है इसके बाद हम दूसरे डिवाइस की बात करते हैं तो यहां पर अब बात करते हैं रेड्मी का 7A तो रेड्मी का 7A ग्लोबल की वर्जन में भी यहां पर 11.0.4.0 का अपडेट आ चुका है जहां तक मुझे याद है और जिनके पास भी रेड्मी का 7A है और वो अगर पार्सल अपडेट नहीं किये हो तो यहां पर आप मैनुवली भी अपडेट कर सकते हो कोई भी प्रॉबलम नहीं होने वाला है यहां पर फॉरम के अंदर MIUI 10 का अपडेट ही सो कर रहा है लेकिन रेड्मी 7A में भी अपडेट आ चुका है इसका मैं प्रूब भी बताने वाला हूँ इसके अलाबा रेड्मी 8 डिवाइस के बारे में हम बात कर लेते हैं तो रेड्मी 8 डिवाइस जो की थर्ड बैच में लिस्टेट था उसे भी यहां पर MIUI 11 का स्टेबल अपडेट मिल गया है यानि कि इन सारे डिवाइस में कुछ दिर के लिए अपडेट आया था और जिन लोग ने अपडेट किया उनका बेट हुआ फिर यह अपडेटर से अपडेट गाइब हो गया तो मैनुली भी आपडेट कर सकते हैं या फिर आप 10 डेज का वेट कर सकते हैं फिर से आपके OTA में यह अपडेट आ जाएगा तो आप देख सकते हैं कि इन सारे डिवाइस में यह अपडेट आ गया है अब यहां पर बात करते हैं Redmi 8 के बाद Redmi 8A तो Redmi 8A में भी MIUI 11 का स्टेबल अपडेट मिल चुका है जो कि 3rd phase के अंदर था और यह है version MIUI 11.0.3.0 Pi बेस्ट अपडेट और यह भी स्टेबल अपडेट 201 MB का आपको देखने को मिल गया होगा जो लोग के पास यह सारे डिवाइस है उन्होंने अगर पार्सेल अपडेट कर लिया तो कमेंट जरूर करना अगर आपने पार्सेल अपडेट नहीं किया है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखो उसमें आपको मैनोली अपडेट करने का आपको तरीका में बता दूँगा फ्यूचर में भी आपको stable की अंदर आपकी OTA की अंदर update मिलता रहेगा कोई भी problem नहीं होगी नहीं कोई भी data आपका loss होगा तो आपको जाना है MIUI का site जो की है en.miy.com और यहां से आपको ROM डाउनलोड करने है तो सबसे पहले मैं आपको उटा दूँ कि Redmi Note 6 Pro है अभी यहां पर तो यह लिस्टेट नहीं किया गया है उसको छोड कर जितने भी device से सब के लिए ROM यहां पर लिस्टेट कर दिया गया है आप देख सकते हैं कि Redmi 7A Global के लिए यहां पर 11.0.4.0 का Pi-based ROM आपको देखने को मिल जाता है आप यहां पर जाओ और नीचे आपको डाउनलोड का option मिलेगा वहां पर डाउनलोड करो अब मैनूली अपडेट करो उसी तरीके से Redmi 8 और Redmi 8A के लिए भी आपको इस टेबल ROM देखने को बैल जाता है जो की है 11.0.1.0 Pi-based यह अपडेट है 1.7 GB का इसको जस्ट आपको डाउनलोड करना है उसी के नीचे आपको डाउनलोड का option मिलता है जैसे कि आप देख सकते हैं इसके बाद कुछ और डिवाइस की बात करते हैं जहां पर हमारा Redmi का Note 8 और Redmi का Note 8 Pro आता है तो यहां पर भी आपको यहां पर उसका ROM जो है उस टेबल के लिए दे दिया गया है Redmi Note 8 और Redmi Note 8 Pro के लिए तो ये साइट पर अलग-अलग डिवाइस के लिए आपको यहाँ पर stable update MIUI 11 का दिखने को मिल जाएगा आपको अपने डिवाइस के लिए जो अपना ROM है उसको आपको डाउनलोड करना है और कुछ भी नहीं करना है फिर आपको 3DOT में जाकर आप अपडेट कर सकते हैं आपको अपडेट का वेट करने का कोई भी ज़रूत नहीं आप देख सकते हैं कि जितने भी डिवाइसें सभी डिवाइस के बारे में यहाँ पर बताया गया और सभी डिवाइस के जो भी MIUI 11 के stable update है उसके यहाँ पर रोम को अपडेट कर दिया गया है जैस्ट आपको डाउनलोड करना है रोम सिस्टम अपडेट में जाना है और उसके बाद आपको चूज अपडेट पैकेज में जाना है और जो भी आपने रोम डाउनलोड किया उसको select करने के बाद आपको okay कर दिना है रोम आपका decrypt हो जाएगा और लगबग 5 मिनट के अंदर आपका जो update हो complete हो जाएगा आपकी phone की percentage 50% होनी चाहिए और आपका अपने आप phone automatically 11 के stable update पर चला जाएगा तो यही process से इन सारे device में manually update करने का जो कि मैं आपको बता दिया कोई भी doubt हो तो आप comment system में comment कर सकते हैं उमिदे कि आपको वीडियो पसंद रहोगा अगर आपको वीडियो पसंद वीडियो को like करें हमाई चैनल को subscribe करें और ऐसे ही support करते रहें तो फिर मिलते हैं कि नए वीडियो के साथ तब तक आप ऐसे देखते हैं हमारे चैनल रवनी इन्फोटेक